मैं आइसक्रीम करी तरह एक बंदिया के खहरी अरे तुम तो सामने से ज्यादा है नसमू कटारिय ने क्या रिप्लिक दिया हूं आप सुन सकते हों भाई बहुत सारे लोग पूछ पूछते हैं किल्विस मैं अपने बॉल्ग निपनाता ऑर आपके ब्लॉक्त भाइब और गायब सा तो देख बढ़ थो इसई इस फूछला वाइप इतना गायब गायब क्यों रहते हो यहां पर कटारिया का आंसर सुनते ना आप लोगों को सायद से ना पता चल गया होगा कि सायद से कटारिया बिग बॉस में ना जा सकता इसी रिजन से कटारिया ना काम में बीजी होगा इसी रिजन से ना दिख पा रहा होगा जो भी होगा असली रिजन आप को पता चली जाएगा टाइम आते इसके बाद एली सादव ने ने फूज स्टोरी अपलोड करके बताया है कि आज की रात ना हमारे लिए ना बहुत ही इंपोर्टेंट है तो सबसे पहले ना आप इल्वी शादव ने चा कहा एजन को राप सून सकते हो आज बहुत वो मैं आप लोगों को बता देता हूं कि मैं आप लोगों को ज्यादा डीप ली नई सोतने दूंगा तो अपने फ्रेंड के साथ यहां पे क्लब में गहे थे जो कि लोग में भी बताया कि उसके किसी फ्रेंड की एंगेजमेंट थी तो सायद से इसी के उपर यह पार्टी क्यारी अरे तुम तो सामने से ज्यादा है जो की फैक्ट है मैं रियल में बहुत अच्छा दिखता हूं बाई बलास्टिक सर्जरी करवानी है मेरे को एचली गया ना कि सींग लगवाने इधर दो सींग लगवाने तो फिलाल के लिए तो इतना ही न्यूस था अगर आप लो लोगों को हमारे चैनल पर इसी एलवी सादव के लेटेस्ट न्यूज मिलती रहेगी तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बाबाई